हे फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको हमारी स्टोरीज पसंद आ रही होंगी। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। पूरी कहानी जानने के लिए ड्रामे के पिछले पार्ट्स हमारे चैनल पर देखें, जिसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करें। कहानी में पहले ये हुआ था, गौजन को पता चल चुका था कि सेगी उसको कत्ल करना चाहता है और ये कि सेगी उसके खिलाफ मंसूबे बना रहा है, जिसमें चीफ, पार्क और शेयर होल्डर्स शामिल हैं। गौजन को सिना को कैंसर की गलत रिपोर्ट मिलने का भी पता चलता है और उसके बाद वो अपना रिलेशनशिप शुरू कर चुके हैं, जिसके बीच में सोयोंग ये समझकर रुकावटें डालती है क्योंकि उसे सेगी की बातों से ये यकीन होता है कि गौजन सिना के हाथों एक झूठ की वजह से बेवकूफ बन रहा है। लेकिन उसे फिर पार्क की कही बात से शक होता है कि गौजन की याददाश्त नहीं गई। वो ड्रंक होने का नाटक करते गौजन को बुलवाती है। गौजन उसके सामने एतराफ कर लेता है कि उसकी याददाश्त नहीं गई और वो सिना से प्यार करने के बाद जान गया है कि उसके दिल में सोयोंग के लिए कोई जज्बात नहीं, ना ही नफरत के ना ही मोहब्बत के, जो सुनकर भी सोयोंग हार नहीं मानती, बल्कि अगले दिन सिना को मिलकर उसे बताती है कि गौजन उसका पहला प्यार है जो अभी भी सोयोंग से प्यार करता है, इसलिए सिना को खुद ही गौजन को छोड़ देना चाहिए। सिना ये सुनकर सोचों में डूबी अपनी वो रिंग उतार लेती है जो गौजन के मंगेतर होने के नाटक के लिए उसने पहनी हुई थी और उससे ऐसा लगता है कि सिना गौजन को छोड़ने लगी है। लेकिन सिना अगली सुबह सोयोंग को मिलकर इनकार कर देती है, जिस पर सोयोंग उसे बेइज्जत करने की कोशिश करती है, लेकिन सिना उसकी सुने बगैर वहाँ से चली जाती है और गौजन उसके पीछे से सोयोंग को जाकर धमकाता है कि वो अब सिना को तंग ना करे। सिना गौजन को मिलकर उसे बताती है कि उसने रिंग इसलिए उतारी थी क्योंकि तब वो फेक कपल थे, अब वो असल में कपल है। इस सब के बाद सिना और गौजन अच्छी जिंदगी गुजार रहे होते हैं, जिसमें सिना अपने खुद ही इंस्ट्रक्टर बनने की तैयारी करती रहती है, साथ ही गौजन की सेक्रेटरी भी बनी रहती है और गौजन के साथ डेट्स पर जाती रहती है। इनके अच्छे वक्त के दौरान सेगी शेयर होल्डर से अकेले में मिलते हुए उन्हें गौजन के खिलाफ करता है और चीफ को भी गौजन के टैक्स ना देने के सबूत दे देता है, जो चीफ एक दिन अचानक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सबके सामने रख देती है। इससे लोग गौजन के खिलाफ हो जाते हैं और लॉयर्स भी गौजन के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन के लिए उसके ऑफिस से सामान ले जाते हैं और उनके जाने के बाद सिना बचा हुआ सामान सही कर रही होती है कि उसे गौजन का वो छुपा कमरा मिलता है जिसमें गौजन ने सालों मिलने वाली धमकियां छुपा रखी होती हैं। गौजन वहां आकर उसे सेगी का सच बता देता है, लेकिन उसको परेशान होता देखकर तसल्ली देता है। अगले दिन शेयर होल्डर्स की मीटिंग रखी जाती है जिसमें गौजन के सीईओ होने के खिलाफ वोट दिया जाना होता है और उसमें कुछ शेयर्स रखने वाला पार्क भी शामिल होता है। मीटिंग में सबकी तवक्को के बरअक्स गौजन के खिलाफ वोट्स बहुत कम होते हैं, जिस पर सेगी मौका हाथ से नहीं जाते हुए गौजन को नाअहल साबित करने के लिए उसकी याददाश्त जाने का बताता है, जिसका इनकार करते हुए गौजन अपना प्राइवेट डिटेक्टिव बुलाता है, जो सेगी के गैर कानूनी कामों का सबूत दिखाता है, जिस पर उसे कंपनी से निकाल दिया जाता है और पुलिस अरेस्ट भी कर लेती है। स्टेशन से छूटने के बाद सेगी को सयोंग पिक करती है, जो सेगी को अपनी कंपनी का डिप्टी सीईओ बना देती है, क्योंकि वो सेगी के साथ मिलकर गॉजन और उसकी कंपनी गुटॉप को तबाह करना चाहती है। गॉजन ये सब जानते हुए भी सिना के साथ खुशी और सुकून में अपनी जिंदगी गुजार रहा होता है कि उसे याद आता है कि सेगी ने उसके सवाल पूछने पर उसे बोला था कि वो खुद ही ढूंढे कि आखिर सेगी उससे बदला क्यों लेना चाहता है और इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए गॉजन अपने वेकेशन होम के सामने जाता वहाँ की सीसीटीवी फुटेज देखता है, जो सबको लगता था कि खराब है, लेकिन उसी से गॉजन को अपने एक्सीडेंट के बाद सेगी के देखकर जाने के बाद किसी और शख्स को भी आकर जाता देखता है। गॉजन उसकी तस्वीर लेकर कैंग के पास जाता है, जिसने घड़ी से गॉजन को हिट किया था और वो तस्वीर देखकर बताता है कि इस शख्स ने कैंग को गुस्सा दिलाकर उकसाया था कि वो गॉजन को हिट करे और ये भी बताती है कि सेगी जब उसे मिलने आया था तो उसे खुफिया लेटर मिला था, जिसे देखकर सेगी वहाँ से चला गया था। गॉजन उस लेटर के बारे में जानने सेगी के घर जाता है तो सेगी उस पर गुस्सा करता बताता है कि गॉजन की वजह से सेगी की बहन सीहे मारी गई थी, जिस पर गॉजन को याद आता है कि सीहे ने उनके ऑफिस से एग्जाम्स चुराए थे, जिस पर उसने उसे लोगों के सामने कंपनी से निकाला था और लोगों की बातों से तंग आकर सीहे ने खुदकुशी कर ली थी। इसलिए सेगी गॉजन को कातिल समझता है। गॉजन अभी इस मामले के बारे में ही सोच रहा होता है कि उसके सामने सिना एक बॉक्स खोलती है, जिसमें बॉम्ब की तरह कोई फटने वाली चीज होती है, जो देखकर गॉजन इन्वेस्टिगेशन शुरू करवाता है, जिसमें पता चलता है कि उसकी पुरानी सेक्रेटरीज, जो कि गॉजन पर पहले भी प्रैंक करते रहते थे, उन्हीं में से एक सेक्रेटरी के बेटे ने ये बॉक्स भेजा था। पुलिस बेटे के छोटे होने की वजह से उसे छोड़ देती है और जब गॉजन वापस ऑफिस आता है तो उसे बाकी दो पुरानी सेक्रेटरीज भी मिलती हैं, जो अपनी गलती की माफी मांगती हैं, लेकिन गॉजन उन्हें माफ नहीं करते हुए केस होने की तैयारी करने का कहता है। सिना उसका गुस्सा सुनकर उसे समझाने आती है कि वो एक दफा उन्हें माफ कर दे, लेकिन गॉजन को ये सोच सोच कर गुस्सा आता है कि कोई भी शख्स उसे उसके बिहेवियर की वजह से कत्ल कर दे तो सब कातिल का ही साथ देंगे और ये बात कहते हुए उसकी सिना से लड़ाई हो जाती है। सिना अपने घर जाकर गॉजन की बातों पर रो रही होती है कि बेल बजती है, जिस पर वो बाहर जाती है तो उसे अपनी एक पुरानी कोलीग मिलती है, जो बात करने के बहाने गाड़ी में ले जाके बेहोश कर देती है और इसी लड़की को पहले टारगेट्स बनाकर लोगों को खत्म करते दिखाया था और एक दफा इसी ने सिना का एक्सीडेंट करवाने की भी कोशिश की थी, लेकिन गॉजन ने उसे बचा लिया था। वही लड़की सिना को बेहोश करके उसकी तस्वीर गॉजन को भेजती है और एक जगह आने का कहती है।
गौजन जब उसकी बताई जगह पर पहुंचता है तो गौजन को पता चलता है कि सियोन नामी लड़की उसकी कंपनी में इंग्लिश इंस्ट्रक्टर थी, जिसकी एक स्टूडेंट की मदर से लड़ाई होने पर मदर ने सियोन के खिलाफ झूठी अफवाह फैलाई थी, जिसको देखते हुए गौजन उसकी एक भी सुने बगैर उसे नौकरी से निकाल दिया था। इसीलिए पहले वो बदला लेने की धमकियां भेजती थी, लेकिन अब वो गौजन के सामने अपने आप को मारना चाहती है ताकि गौजन सारी जिंदगी गिल्ट में रहे। गौजन सियोन का हाथ पकड़ते हुए उसके साथ ही बिल्डिंग से गिर जाता है, लेकिन नीचे पुलिस खड़ी होती है जिनकी मदद से वो दोनों बच जाते हैं और गौजन अपनी वजह से खराब हुई जिंदगियों का सोचकर डिप्रेशन में चला जाता है, जिससे निकलने के लिए सिना गौजन को माफी मांगने का कहती है। गौजन उसकी मानते हुए सियोन और अपनी पुरानी सेक्रेटरी से माफी मांगता है। गौजन अभी नॉर्मल ही हो रहा होता है कि उसके इंस्ट्रक्टर्स मुख्तलिफ मसलों में फंसाए जाते हैं, जो देखकर गौजन समझ आता है कि कोई उसे तबाह करना चाहता है, इसीलिए वो पार्क के पास जाता है और उससे मदद मांगता है, जिस पर पार्क अपने किए की माफी मांगते हुए उसके सियोंग से ब्रेकअप का सच बता देता है। गौजन ये जानकर सियोंग अपनी अमीर डैड के दबाव में आते हुए गौजन को सिर्फ बचाने के लिए उससे ब्रेकअप कर गई थी, वो बहुत शर्मिंदा होता है और उससे माफी मांगता है। गौजन इसके बाद घर आता है तो थोड़ी देर बाद सेगी उसे मिलने आता है, जिसे अपनी बहन सीहे की मौत का सच पता चल चुका होता है। असल में गौजन वहाँ काम करने जाता है जहाँ सीहे और उसके मैथ इंस्ट्रक्टर बॉयफ्रेंड जोंगू काम करते हैं और जोंगू ऑफिस में सबसे कम सेल्स रखने की वजह से मशहूर है, इसीलिए वो सीहे को गौजन के डेस्क से स्टडी गाइड्स चोरी करने का कहता है, जो करते हुए ही सीहे पकड़ी जाती है, जिस पर गौजन उससे सब सच जान लेता है और उसे स्टडी गाइड्स वापस करने का कहता है। सीहे जोंगू को मनाने जब घर आती है तब जोंगू उस पर गुस्सा करते हुए उसकी मदद से इनकार करता वहाँ से गलती से सीहे का मोबाइल लिए चला जाता है और सीहे ये जानते हुए कि उसका करियर तबाह हो गया है, उसके डैड बीमार हैं जिन्हें उसके भाई सेगी उसके पास छोड़कर गायब हो चुका है और ये जानते हुए कि अब जोंगू भी उससे ब्रेकअप कर गया है, अपनी जिंदगी से मायूस हुए खुदकुशी कर लेती है। जोंगू अपना किए काम गौजन पर डालने के लिए सेगी को रिकॉर्डिंग भेजता है, जिसमें सिर्फ गौजन की कही बातें सुनाई देती हैं और ये नोट भेजता है जिससे ये साबित करता है कि गौजन सीहे के कत्ल की वजह था और गौजन का एक्सीडेंट करवा कर भी वो सेगी को गौजन को देखने भेजता है, लेकिन उसका राज इस तरह खुलता है कि सेगी को सीहे का वो मोबाइल मिल जाता है जो जोंगू, जो कि अब सोयोंग का असिस्टेंट है, वो गलती से ले आया था और वो ही मोबाइल लिए सेगी गौजन से सवाल करने आता है। गौजन उसे समझाता है कि उन्हें जोंगू से पूछना चाहिए कि उसने ये सब क्यों किया और जब वो जोंगू से पूछने जाते हैं तो जोंगू अपनी गलती मानने के बजाय गौजन और सेगी को कसूरवार बनाता है। जोंगू यहाँ ही नहीं रुकता बल्कि वो गौजन को मारने की कोशिश भी करता है, लेकिन सेगी उसे बचा लेता है और दोनों जोंगू को पुलिस के हवाले कर देते हैं। इस वाकये के बाद गौजन अपनी गलतियां समझते हुए अच्छा बॉस बनने की कोशिश करता है, जिसके लिए वो चीफ को माफ करके नौकरी पर वापस ले आता है और बाकी इंस्ट्रक्टर्स के भी मसले हल करता रहता है, क्योंकि वो उन्हें अब कंपनी का कीमती हिस्सा समझता है। गौजन सिन्हा की बातों की वजह से बदलते हुए सेगी को भी माफ कर देता है और सियोंग से भी आखिरी दफा मिलकर रास्ता अलग कर लेता है, जबकि सियोंग इससे पहले सिन्हा से मिलकर माफी मांगते हुए उसकी जिंदगी से निकल जाती है। और सिन्हा जो कि अब मशहूर इंस्ट्रक्टर है, वो गुटॉप आयन इंस्ट्रक्टर बनने के बजाय पार्क की कंपनी में इंस्ट्रक्टर बन जाती है, जिस पर गौजन नाराज भी होता है, लेकिन वो सिन्हा को समझाते हुए उसे अपने ख्वाब पाने से नहीं रोकता और पार्क की कंपनी के लेक्चर देने के बाद सिन्हा को अपने साथ घर में शिफ्ट होने की ऑफर देता है, जो कबूल करके सिन्हा गौजन के साथ अच्छी जिंदगी गुजारने लग जाती है। मिलते हैं अगली वीडियो में।